जय मातादी बंदुलो साधर गुनाम इस वीडियो में हम आपको बता रहे हैं करक राशी के राशीफल के बारे में दिनांग 2, 3, 4, 5, 6 और 7 अक्टुमबर के लिए वीडियो पूरा देखें और वाटसेप फेस्बुक पर शेयर चरूर करें आज आपसे हमारा एक विशेशन रोध है हमारी बहन का एक और यूटीब चैनल है जिसका नाम जलपरी है हमने उसकी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और कमेंट बॉक्स में दी है आप से अन्रोध है कि हमारे उस चैनल को भी सब्सक्राइब करें और बैल आइकन चरूर दवाएं इन दिनों के इस दुरुआत में चंद्रमा आपकी कुंडिली के चोते भाव में कोचर करेंगा इस समय आप घरेलू जरूरतों पर खर्च करेंगे आप बहान खरिदने की उचना भी बना सकते हैं अपने मा के प्रती आपका प्यार बढ़ेगा इस अबधी के दोरान आप एक बिलासिता पून जीवन को जीएंगे और अपनी आजादी का आनन्द लेंगे बहीं इन दिनों के मद्ध में चन्दरमा आपके पांचवे घर में प्रवेश करेगा जो आपको बौधिक रूप से मजबूत बनाएगा नई चीजों को सीखने की आपकी रूची बढ़ेगी यह गोचर छातरों के लिए अच्छा होगा बे अपने अध्यान में अच्छा प्रजशन करने और अपने लक्षियों को सफल रखेंगे संतान के लिए भी यह समय सुफलदाई हो सकता है बहीं जब चंदरमा आपके छटे भाव में प्रवेश करेगा तो यहे आपके सामने विप्रित परसितियों का निर्मान करेगा आपकी खर्चों में ब्रद्धी होगी साथ ही आपके दुष्मन भी आपके उपर हावी हो जाएंगे आपकी सहत पर इसका नकारात में प्रभाव देखनी को मिलेगा इसके अलावा आपको इस समय आर्थिक समस्या का सामना करना पड़ सकता है इस समय स्वाइम को चुनोतियों से लड़ने के लिए ससक्त बनाएं दिस्मनों के खलाब थोस नीती बना कर भी आप उन्हें मात देने में सफल हो सकते हैं इन दिनों के अन्त में चंद्रमा आपके साथ बे घर में प्रवेश करेगा यहें आपके लिए फायद मन होगा परणाम सरूप आपको साजेदारी के व्यापार में लाब होगा यदि विवाहित हैं तो आप अपने जीवन साती के प्रतित समर्बित रहेंगे इस अबधी में आपको सामाजिक छवी में सुधार होगा इन दिनों शुक्र आपके चोथे भाव में गोचिर करेगा इसके प्रभाब से परिस्तियां अनकूल होगी आप एक शांदार जीवन बतीत करेंगे और परिवार के सदस्यों के साथ कीमती समय भी बताएंगे इस दोरान आप घरे लोगती वीडियो में बैस रह सकते हैं कमेंट बॉक्स में जय मातादी जरूर लिखे और एक शेयर जरूर करें हीश्वर आपकी हर्मन कामना को पूरी करें जय मातादी